हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Education person पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए फिर लेकर आ गए हैं Mason ट्रेड से कुछ इंपॉर्टेंट ट्रेड क्वेश्चन, जो कि आपके किसी भी ट्रेडमैन भर्ती के Mason ट्रेड रिटन एग्जाम या फिर ट्रेड टेस्ट में बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास साबित होने वाली है। तो वीडियो के साथ बने रहिए दोस्तों। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल Education person को अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर इससे पहले वीडियो को भी आपने नहीं देखा तो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कंक्रीट में स्लम्प टेस्ट को ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है? तो क्या किया जाता है दोस्तों, कंक्रीट में स्लम्प टेस्ट को ज्ञात करने के लिए क्या किया जाता है? Option A compressive strength, option B है consistency, option C tensile strength या फिर ऑप्शन डी में हमारा सेटिंग टाइम। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C setting sorry tensile strength concrete में स्लम्प टेस्ट को ज्ञात करने के लिए किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, कैविटी वाल को निम्न के प्रतिरोध के लिए बनाया जाता है। कैविटी वाल को किसके लिए बनाया जाता है दोस्तों? ऑप्शन ए एक्सियस बल, ऑप्शन बी है wind load, option C heat flow या फिर ऑप्शन डी में हमारा डैम्पनेस। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C heat flow. Cavity wall को किसके लिए बनाया जाता है? वो हीट फ्लो के लिए बनाया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, कंक्रीट में हवा प्रविष्टित होने पर क्या प्रभाव पड़ता है? ऑप्शन ए मजबूती कम हो जाती है, ऑप्शन बी मजबूती बढ़ जाती है, ऑप्शन सी आयतन बढ़ जाता है या फिर ऑप्शन डी कोई बदलाव नहीं होता है। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मजबूती कम हो जाती है। कंक्रीट में हवा जाने से क्या होता है? तो उसकी मजबूती कम हो जाती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक आर्च के आंतरिक वक्र जिसे हम कर्व के उच्चतम बिंदु तथा स्प्रिंगिंग स्प्रिंगिंग रेखा के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी को कहा जाता है या फिर कहलाता है। मतलब कि इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, एक आर्च हो उसके आंतरिक वक्र उच्चतम बिंदु तथा स्प्रिंगिंग रेखा के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी को क्या बोलते हैं दोस्तों? Option A intrados, option B rise, option C है स्पांड्रिंग स्पांड्रिल या फिर ऑप्शन डी में हमारा एक्स्ट्रा डोज। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, उसे राइस बोला जाता है। किसे राइस बोला जाता है? ऊर्ध्वाधर रेखा के बीच की ऊर्ध्वाधर दूरी को। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी मिट्टी की बियरिंग कैपेसिटी को निम्न के द्वारा बढ़ाया जा सकता है। तो किसके द्वारा बढ़ाया जा सकता है? ऑप्शन ए फुटिंग की गहराई की वृद्धि कर, गहराई में वृद्धि करके, ऑप्शन बी है सबसाइल उपभूमि वाटर की ड्रेनिंग निकासी से, ऑप्शन सी में हमारा मिट्टी के दानेदार सामग्री जैसे टूटे हुए पत्थर भर के, या फिर ऑप्शन डी में उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी उपरोक्त सभी के द्वारा मिट्टी की बियरिंग कैपेसिटी को बढ़ाया जा सकता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, आर्च की गहराई के बीच की दूरी होती है। तो आर्च के बीच की गहराई के बीच की दूरी क्या होती है दोस्तों? ऑप्शन ए ग्राउंड लेवल और स्प्रिंगिंग रेखा के बीच की दूरी, ऑप्शन बी है हमारी क्राउन और स्प्रिंगिंग रेखा के बीच की दूरी, ऑप्शन सी है क्राउन और ग्राउंड लेवल के बीच की दूरी, या फिर ऑप्शन डी में हमारी इंट्राडोस और एक्स्ट्राडोस के बीच की दूरी। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? क्या पूछा गया? आर्च की गहराई के बीच की दूरी पूछी गई है, तो कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी, इंट्राडोस और एक्स्ट्राडोस के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं? अर्च की गहराई बोलते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व सीमेंट को कठोरता प्रदान करता है? तो कौन सा तत्व जो सीमेंट को कठोरता प्रदान करता है? Option A iron oxide, option B alumina, option C sulphur, या फिर ऑप्शन डी है कैल्शियम सल्फेट। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए आयरन ऑक्साइड जो है हमारे सीमेंट को कठोरता प्रदान करता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पार्टीशन वॉल होती है। तो पार्टीशन वॉल क्या होती है दोस्तों? Option A folding, option B है कोलेस कोलेस्पेबल, ऑप्शन सी हमारी फिक्स्ड, या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो पार्टीशन वॉल होती है वो फोल्डिंग, कोलेस्पेबल और फिक्स्ड होती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, लकड़ी के कील को निकालने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जो लकड़ी में कील गड़ी हुई होती है उसको निकालने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन ए स्क्रू ड्राइवर का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन सी पिंसर का, ऑप्शन सी में हमारा हैंड ड्रिल मशीन का, या फिर ऑप्शन डी ऑयल स्टोन का। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी पिंसर। जो लकड़ी में कील लगी हुई होती है उसको निकालने के लिए पिंसर का उपयोग किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, हल्के वक्र कोने में प्रयोग किए जाने वाले एक गोलाकार किनारों वाली ईंट को क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? ऑप्शन ए में bullnose, option B closure, option C spiral sorry sleeper wall, या फिर ऑप्शन डी में हमारा राउंड नोज। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option A bullnose. Bullnose किसे कहा जाता है? जो कोने होते हैं हमारे घरों के, उसमें गोलाकार वाली जो ईंट होती है उसको क्या बोला जाता है? उसको बुलनोज बोला जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों अगर आप Mason ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो सीरीज को आप ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि आपके CRPF, ITBP, CISF, other जो भी हमारी फोर्सेज हैं अर्धसैनिक बल की, उन सभी की ट्रेडमैन में जो Mason की भर्ती होती है, राज्य मिस्त्री जिसे बोला जाता है, उन सभी में आपके ट्रेड से रिलेटेड फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और ट्रेड रिटन एग्जाम अलग से होता है। तो उन सभी में ये क्लास जो आपकी बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाली है। अगर आप Mason से अलावा किसी और ट्रेड की तैयारी कर रहे हैं, जैसे सफाई कर्मचारी, कुक, वॉशरमैन और भी बहुत सारी टेलर, बहुत सारी ट्रेड है, उन सभी ट्रेड से रिलेटेड भी वीडियोज़ आपको हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अवेलेबल करा दी गई हैं, आप उनको भी देख सकते हैं। अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को एक बार subscribe जरूर कर लें और बेल के आइकन को जरूर दबा लें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, आर्च के एक्स्ट्रा डोज और क्राउन से होकर जाने वाली क्षैतिज रेखा के बीच का त्रिभुजाकार भाग कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है? Option A hatch, option B है स्केयू स्केयू बैक, ऑप्शन सी है वॉशार, ऑप्शन डी में हमारा स्पांड्री। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी स्पांड्री। स्पांड्री किसे बोला जाता है? जो हमारी एक्स्ट्रा डोज और क्राउन से होकर जाने वाली क्षैतिज रेखा होती है उसके बीच त्रिभुजाकार एक भाग होता है, उसको हम स्पांड्री बोलते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पायल नींव उपयुक्त होती है। पायल नींव उपयुक्त कैसे होती है? ऑप्शन ए जलयुक्त मिट्टी, ऑप्शन बी मुलायम मिट्टी, ऑप्शन सी कंपैक्ट मिट्टी या फिर ऑप्शन डी में बहुमंजिला इमारत। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जलयुक्त मिट्टी जो होती है वो पायल नींव उससे उपयुक्त होती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक प्रकार की खिड़की जिसे कमरे की फ्लैट रूप छत में प्रदान की जाती है तो उसे क्या बोला जाता है? Option A dormer window, option B है lantern lantern window, option C में हमारा लोवेरेड विंडो या फिर ऑप्शन डी है हमारा स्काई विंडो। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करें। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी लैंटर्न विंडो। जो हमारी छत मतलब कि जो कमरा होता है छत पर, उसमें छत पर जो विंडो लगाई जाती है उसे क्या बोला जाता है? लैंटर्न विंडो उसे बोला जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, रेनफोर्ड सीमेंट कंक्रीट के लिए, कंक्रीट के लिए क्या होती है? Option A steel bar rod की आवश्यकता होती है, option B steel bar rod की आवश्यकता नहीं होती है, ऑप्शन सी हमारा स्टील बार रॉड की आवश्यकता हो भी सकती है या नहीं भी, ऑप्शन डी में हमारा उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option A reinforced cement concrete के लिए हमें स्टील बार रॉड की आवश्यकता पड़ती है। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, डिजाइन की गई सॉरी डिजाइन की समझ के हिसाब से सेफ्टिक टैंक की न्यूनतम गहराई होती है। इस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है? इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है जो हमारा सेफ्टिक टैंक होता है लैट्रिन का, उसकी गहराई कितनी होती है, न्यूनतम गहराई। Option A 1.8 metre, option B 1 metre, option C 1.2 metre या फिर ऑप्शन डी में हमारा 1.5 मीटर। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी 1 मीटर। जो हमारा सेफ्टिक टैंक होता है उसकी न्यूनतम गहराई जो होती है वो 1 मीटर होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1 मीटर। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक प्रकार की नींव जिसमें दो फुटिंग को जोड़ने के लिए एक कैंटिलीवर बीम प्रदान की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो उसको क्या कहा जाता है दोस्तों जो बीम प्रदान की जाती है? Option A strip footing, option B strap footing, option C संयुक्त फुटिंग या फिर ऑप्शन डी में हमारा राफ्ट फुटिंग। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा दोस्तों, जल्दी से टिक करें। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए स्ट्रिप फुटिंग। कौन सी को बोला जाता है स्ट्रिप फुटिंग? जिसमें दो फुटिंग जोड़ने के लिए कैलिवेंटर बीम जो प्रदान की जाती है उसको हम स्ट्रिप फुटिंग बोलते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी सेप्टिक टैंक के उपयोग में आने वाले ऐसे फिल्टर किस प्रकार का होता है जब रिसाव की दर 90 मिनट होती है? तो इनमें से कौन सा इसका राइट आंसर है, जल्दी से टिक करते हैं, देखते हैं। Option A slow sand filter, option B है बायोलॉजिकल फिल्टर, ऑप्शन सी है रैपिड सैंड फिल्टर या फिर ऑप्शन डी में हमारा ट्रीलिंग ट्रिकलिंग फिल्टर। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी। वो फिल्टर कौन से होते हैं? वो होते हैं बायोलॉजिकल फिल्टर। कौन से होते हैं वो? जब रिसाव की दर 90 मिनट होती है उसे बायोलॉजिकल फिल्टर बोला जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नया हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe जरूर कर लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी ट्रेड से related most important trade question एवं जो भी आपके रिटन एग्जाम में 50 क्वेश्चन ट्रेड से पूछे जाते हैं वो सभी आपको इस चैनल पर अवेलेबल कराए जाएंगे। तो चैनल को subscribe करके बेल आइकन को जरूर दबा लें। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, वुडन फ्लोर में प्रदत्त जॉइंट होते हैं। तो वुडन फ्लोर में प्रदत्त जॉइंट कौन से होते हैं दोस्तों? ऑप्शन ए टंग और groove, option B butt, option C है डब डबटेल या फिर ऑप्शन डी हमारा टी जॉइंट। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए टंग और ग्रूव वुडन फ्लोर में प्रदत्त जॉइंट होते हैं। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा? Option A. देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में वाइट सीमेंट का उपयोग किया जाता है। तो वाइट सीमेंट का उपयोग दोस्तों कहाँ कहाँ किया जाता है? ऑप्शन ए आंतरिक साज सज्जा में, ऑप्शन बी आर्किटेक्चर फिनिशिंग में, या फिर ऑप्शन सी ए और बी दोनों में, या फिर ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर कौन सा दोस्तों, जल्दी से टिक करें।
देखते हैं इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आर्किटेक्चर जो फिनिशिंग होती है घरों में उन सभी में वाइट सीमेंट का उपयोग किया जाता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक अच्छे बिल्डिंग स्टोन को किससे अधिक जल का अवशोषण नहीं करना चाहिए? जो एक अच्छा बिल्डिंग स्टोन होता है उसे कितने से अधिक जल का अवशोषण नहीं करना चाहिए? जल्दी बताइए। ऑप्शन ए पाँच परसेंट, ऑप्शन बी दस परसेंट, ऑप्शन सी पंद्रह परसेंट या फिर ऑप्शन डी में हमारा बीस परसेंट। तो दोस्तों जल्दी से टिक करें इसका राइट आंसर। देख लेते हैं इसका राइट आंसर। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी बीस परसेंट। जो एक अच्छा बिल्डर स्टोन होता है उसको बीस परसेंट से अधिक जल अवशोषण नहीं करना चाहिए। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, इसमें आपको पहले ही खाली जगह दे दी गई है। इसमें पूछा गया है का इस्तेमाल पाइप की दिशा बदलने के लिए किया जाता है। मतलब किसका इस्तेमाल पाइप की दिशा बदलने के लिए किया जाता है? तो किसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों पाइप की दिशा बदलने के लिए? Option A reducer, option B elbow, option C trap या फिर ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर कौन सा, जल्दी बताइए दोस्तों। अधिकतर ये क्वेश्चन सभी को पता होना चाहिए। पाइप की दिशा हम बदलते हैं जब किसी भी, तो उसके लिए किसकी ज़रूरत पड़ती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option B, option B elbow. Elbow की आवश्यकता होती है जब हम किसी भी पाइप की दिशा बदलते हैं। देखते हैं इसका राइट अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, किसी तीन परतीय प्लास्टर कार्य में तीसरी परत को जाना जाता है। मतलब जब कोई तीन परतीय प्लास्टर किया जाता है तो उसकी तीसरी परत को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए पेरिफेरल परत, ऑप्शन बी बंडिंग परत, ऑप्शन सी है सेटिंग परत या फिर ऑप्शन डी है फ्लोरिंग परत। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए फ्लो पेरिफेरल परत। जो हमारी तीसरी परत होती है तीन परतीय प्लास्टर में, जो हमारी तीसरी परत होती है उसे क्या बोला जाता है? उसे पेरिफेरल परत बोला जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, ईंट में किश्तियाँ बनाई जाती हैं? सॉरी इसमें ऑप्शन थोड़ा हाँ सही है। और ईंट में किश्तियाँ बनाई जाती है तो क्यों बनाई जाती है? ऑप्शन ए ईंट में वजन को कम करने के लिए, ऑप्शन बी गारा भरने के लिए ईंट में जगह बनाने, ऑप्शन सी में हमारा ईंट के बनाने का वर्ष और बनाने वाली कंपनी का नाम, या फिर ऑप्शन डी में हमारा ईंट के ऊपर भाग को दर्शाने के लिए। तो मतलब जो मतलब इसमें पूछा गया ईंट में जो डिज़ाइन नीचे की ओर बनाई जाती है, जैसे कहीं नाम होता है, कभी कहीं कहीं कुछ कुछ बना दिया जाता है, तो वो क्यों बनाई जाती है? इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? चार ऑप्शन आपको दे दिए मैंने, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, गारा भरने के लिए ईंट में जगह बनाई जाती है। जो हमारी ईंट होती है उसमें नीचे की ओर कुछ कंपनी अपना नाम वाम कुछ भी छाप देती है, तो वो इसलिए बनाई जाती है ताकि गारे में वो अच्छे से फिक्स हो सके, गारे को वो पकड़ सके। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, हालो ब्लॉक कॉलम होते हैं। तो हालो ब्लॉक कॉलम दोस्तों क्या होते हैं? Option A separate, option B हमारा दीवार के साथ इंटीग्रल यूनिट की तरह, ऑप्शन सी हमारा ए और बी दोनों, या फिर ऑप्शन डी में उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी और ए और बी दोनों। हालो ब्लॉक क्या होते हैं? सेपरेट और दीवार के साथ इंटीग्रल यूनिट को हम हालो ब्लॉक बोलते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, डाग लेग सीढ़ी है। डाग लेग सीढ़ी क्या होती है? ऑप्शन ए प्रतिवर्ती सीढ़ी, ऑप्शन बी सीधी सीढ़ी, ऑप्शन सी एक चौथाई सीढ़ी, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों क्या पूछा है इसमें? पूछा गया है डाग लेग सीढ़ी। डाग लेग सीढ़ी कौन सी होती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, डाग लेग सीढ़ी जो होती है वो प्रतिवर्ती सीढ़ी होती है। दोस्तों अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को subscribe जरूर कर लें और बेल के आइकन को जरूर दबा लें, क्योंकि इस चैनल पर आपको सभी ट्रेड से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको तैयार कराए जाते हैं। जैसे आपके कुक हो गया, सफाई कर्मचारी हो गया, Mason हो गया, टेलर हो गया, और भी जितनी सारी ट्रेडें हैं आपकी उन सभी से रिलेटेड आपको ट्रेड क्वेश्चन आपको अवेलेबल कराए जाते हैं एवं ट्रेड टेस्ट की जानकारी और तैयारी अच्छे तरीके से इस चैनल पर कराई जाती है। तो दोस्तों मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही।
Audio Jungle.